और दूसरी बोल करेंगे कुल्दी फिरोम दादरी और एक और छक्का तन्नी भाटी फिरोम साकी पुर्दुआरा काभी लंबा छक्क और ये चोथी बोल उठा दिया है उसको देखते हैं फिल डर्ची बोल उठा दिया है एक और छक्का इजी के साथ एक और छक्का लग चुक और अपने भाई पवन भाटी फ्रोम मकोडा से जो कि डवल विकित मुकाबला खेला जाएगा कुल्दी वर्सेज वासिद कासना के बीच ये साकिपूर पारग पर मुकाबला खेला जाता हुआ डवल विकित मुकाबला मैच की पहली बोल करेंगे कुल्दी फ्रोम मकोडा जो कि 21 रुपे का सेट खेला जाता हुआ वासिद फ्रोम कासना से डवल विकित मुकाबला चलता हुआ साकिपूर पारग में 130 मीटर पर ये पारग है दोनों ही काफी उबरते हुए खेलाडी गाम लेवल पर काफी फैन फोल पहली बोल और ये डोट बोल और मुकाबले की दूसरी बोल करेंगे कुल्दी फ्रोम मकोडा वासिद फ्रोम कासना जो कि बैटिंग के लिए तैयार है 21 रुपे का पर सेट कुल्दीब की टीम में तन्नी भाटी फ्रोम साकिपूर और कुल्दी फ्रोम दादरी काफी डबल किट मुकाबला काफी रोमांचक होने वाला है ये ग्रामिन लेवल पर काफी अच्छे खिला रही है दो चारो ही और मुकाबले की दूसरी बोल करेंगे कुल्दी फ्रोम मकोडा और ये डोट बोल और मुकाबले की चोथी बोल के लिए तैयार कुल्दी फ्रोम मकोडा वासि प्रोम कासना कुल्दी फ्रोम दादरी बैटिंग करेंगे बाकी दो बोलो पर और ये एमपार का इसारा वाइड बोल काफी रोमांचक मुकाबला चलता हुआ और ये पाची भी बोल मुकाबले की हट के मारा है लेकिन डोट बोल 21 रुपे का पर सेट खेला जाएगा पहले मैच की अंतिम बोल करेंगे कुल्दी फ्रोम मकोडा और ये भी डोट बोल इसी के साथ कुल्दी फ्रोम मकोडा को मैच जीतने के लिए एक ओवर में एक ही छक्का चाहिए कुल्दीब फ्रॉम दादरी बोलिंग करेंगे कुल्दीब मकोडा के लिए और ये एक छका चाहिए एक और में जीतने के लिए मैच को और ये पहली बोल और ये काफी अच्छी बोल डोट बोल दूसरी बोल और ये भी डोट बोल और ये तीसरी बोल करेंगे कुलदीब रोम दादरी ये डॉट बोल हो चुकी है चोथी बोल मैच की उठा दिया है देखते हैं क्या होता है नहीं लेकिन ये डॉट बोल होगी चार बोलों पर कोई बॉंडरी नहीं मार पाएं कुलदीब मकोडा और अब दो बोलों पर एक छका चाहिए मैच को जीतने के लिए और ये पांच भी बोल करेंगे उठा दिया है बोल जा रही है बोंडरी के तरफ छेरन इसी के साथ पहला मुकावला जीत गए हैं कुलदीब फिरोम मकोडा मुकावला कुलदीब फिरोम मकोडा जीत चुके 200 रिपे का पर सेर चलता हुआ और अब ये दूसरे मुकावले के पहली बोल करेंगे कुलदीब मकोडा बाजित फिरोम कासने के लिए और ये पहली बोल उठा दिया है देखते हैं क्या होता है फिल्डर उसके नीचे है और इसी के साथ आउट पहली बोल पर ही पहला विकेट हो चुका है और मुकावले की दूसरी बोल दूसरी मैच की और ये डोट बोल और ये चीता ही कह देते हैं एक से एक चीता है कुलदीब और ये दोनों कुल्दीप चीता से कम नहीं है और ये चोथी बोल करेंगे कुल्दीप फिरो मकोडा कुल्दीप दादरी के लिए और ये वाइड बोल पवन भाटी अपने भाई वाइड बोल का इसारा करते हुए फिरो मकोडा और दूसरे मेल की चोथी बोल करेंगे और ये डोट बोल एक बांस हो चुका है और ये पांची बोल दूसरे मैच की उठा दिया है बोल जारी है बोंडरी के बहार काफी लंबा छक्का मार देया है कुल्दी परोम दादरी ने और ये अंतिम बोल दूसरे मैच की और ये डोट बोल अभी कोवर में जीतने को मैच को दो छक्के चाहिए दूसरा मुकाबला चलता हुआ और अपने भाई दोनों के टीमों का होसला बढ़ाने के लिए और ये किसमादर चोद का फोन आ चुका है और ये पहली बोल करेंगे और ये अगली बोल और ये डोट बोल चार बोल हो चुके हैं कोई बॉंडरी नहीं पार मार पाएं कुलती फिरो मकोडा और ये पांच भी बोल नो बोल दे दिये बहां पर और ये डोट बोल और ये अगली बोल पांच भी बोल उठा दिया है देखते हैं क्या होता है लेकि बोल हो चुकी हैं डोट कोई छक्का नहीं मर पाएं दूसरे मुकाबले में और अपने भाई दोनों टीमों का उस लहब जाई करने के लिए काफी दूर कासने से मुकाबले को देखने के लिए आए हैं एक से एक बड़ा खिलाडी चुपा हुआ इनो में भी और यह फिर कैसे अंतिम बोल खेलने के लिए हैं तनी भाटी फिरोम साकीपुर और यह अगली बोल मुकाबले की और इसे के साथ जो की मैच हार चुके हैं कुलदीब फिरोम मकोडा दूसरा मुकाबला हार चुक एक पहले कुलदीब दूसरी बार यह दूसरा कुलदीब मुकाबले को जीच चुका है तीसरे मैच की पहली बोल करेंगे कुलदीब फिरोम मकोडा जो जारी है बोल देखते हैं क्या होता है छेरन दिबार में बोल लग चुकी है तीसरे मुकाबले में 2100 से बढ़ कर यह 3100 क मकोडा एक और बोल सो लेकिन ये डोट बोल वासिदाली फिरों कासना मैच की तीसरे मैच की तीसरी बोल का सामना करेंगे कुल दीप फिरों मकोडा एक किस सो और इसी के साथ देखते हैं क्या होता है फिल्डर उसके नीचे है कुल दीप हैं केडी वाले और ये आउट एक किस स कुल्दीप रोमदादरी बैटिंग करेंगे और यह मैच की चोथी बोल करेंगे कुल्दीप उठा दिया है बोल जार यह बॉंडरी के भार छेरन एक और छक्का इसी के साथ इसोबर में चार बोलों पर दो छक्के लग चुके अपना भाई खालिद फिरों मकोडा पानी हमको भी प्याएंगे जरा लेयाओ पानी चार बोलों पर दो छक्के लग चुके हैं कुल्दीप रोमदादरी ने काफि अच्छा सोट मारा और यह मैच की पांच भी बोल करेंगे कुल्दीप उठा दिया है लेकिन यह डोट बोल और यह अंतिम बोल मुकाबले की उठा दिया है लेकिन यह डोट बोल इस मैच को जीतने के लिए तीन चक्के चाहिए कुल्दीप रोम मकोडा को मुकाबले को जीतने के लिए तीन चक्के चाहिए पहली बोल काफि बहतरिन गैंदवाजी करें कुल्दीप रोम दादरी ने काफि बहतरिन गैंदवाजी और यह दूसरी बो बोल होगी दोट बोल दो बोलो पर कोई बोंडरी नहीं मार पाएं कुल दी फ्रमकोडा और मैच की तीसरी बोल फिर केसे उसको उठा दिया है लेकिन ये डोट बोल होगी और ये डोट बोल तीन बोलो पर कोई छक्का नहीं मार पाएं कुल दी फ्रमकोडा और चोथी बोल और ये डोट बोल इसी के साथ मैं समाथ कुल्दी फिरोम मकोडा इस मुकावले को जीत चुके हैं कापी बहतरी निगेंद बाजी कर ये कुल्दी फिरोम दादरी ने और एक मैच की वीडियो सूट नहीं करी थी उस मैच को कुलती फिरो मकोडा जीत चुके हैं और ये पांचों मुकाबला इसी के साथ वीडियो कंती हैं पर करेंगे पांचों मुकाबले पर हम देखते हैं क्या होता है 31 से बढ़कर ये मुकाबला 51 सो पर चला जा चुका है पहली बोल करेंगे कुलती फिरो मकोडा और ये डोट बोल और ये दूसरी बोल 51 सो रुपे का मुकाबला चलता हुआ ये दूसरी बोल करेंगे कुलती फिरो मकोडा पांचों मुकाबला चलता हुआ अभी कोई हार नहीं क कोई नहीं जीत इस मैच को उठा दिया है देखतें क्या कर पाता है कोई फिल्डर है नहीं और यह कैच ड्रॉप हो चुकी है इसी के साथ दो बोलों पर कोई बॉंडरी नहीं और यह तीसरी बोल और उठा दिया है देखतें क्या कर पातें फिल्डी फिल्डर है तन्नी भाटी प्रोम साकिपूर और ये आउट इसी के साथ केच आउट हो चुके हैं और ये चोथी बोल उठा दिया है उसको देखते हैं फिल्डर उसके नीचे है नहीं और ये छे रन चार बोलो पर एक छक्का लग चुका है कुल दी फ्रोम दादरी ने कापी अच्छे बोलर है और कापी और अब बैटिंग करेंगे तनी भाट इफ्रोम साकिपूर तीन चाहिए मुकाबले को जीतने के लिए पहली बोल बोल बोंडरी के भार छेरन पहली बोल पर ही पहला छक्का तन्नी भाटी प्रोम साकीपुर और दूसरी बोल करेंगे कुल्दी प्रोम दादरी और एक और छक्का तन्नी भाटी फिरोम साकीपुर्दुवारा, काभी लंबा छक्का, बोल जारे बॉंडरी के भार, इसी के साथ मैच जो कि टाई हो चुका है, चार बोलो पर एक छक्का चाहिए मुकाबले को जीतने के लिए, और अगली बोल, तीसरी बोल, और ये डोट बो चोतिए बोल मुकाबले की दोट बोल और ये पिछला मुकाबला जो कि कुलदी फिर्म मकोडा जीच चुके हैं तन्नी भाटी फिर्म साखिपूर ने तीन छखे लगा दिए एक ओबर में और ये डोट बोल ये छटा मुकाबला चलता हुआ एक मैच पिला सो चुके हैं कुल्दी फिरों मकोडा एंड तन्यभाटी साकिपुर कापी बहतरी निबले वाजी करिया तन्यभाटी साकिपुर ने एक और में तीन छक्के चाहिए थे मैच को जिताने के लिए और तीनी छक्के मार दिये और ये छटे मैच की दूसरी बोल करें कुल दीप फिरोम मकोडा और उठा दिया है देखते हैं फिल्डर क्या कर पाता है और ये केच को नहीं पकड़ पाई इसी के साथ डोट बोल हो चुकी है कुल दीप फिरोम दाधरी बैटिंग करते हुए कापी अच्छे गैंदवाज है और कापी अच्छे बैश्मेन और अग पोट बोल और ये पांच भी बोल उठा दिया है लेकिन फिल्डर उसके नीचे मोजूद है बैस भी है और ये जूट चुकी है के पांच बोलों पर कोई बोंडरी नहीं मार पाएं कुल दीप फिरोम दाधरी और मुकावले की अंतिम बोल करेंगे कुल दीप फिरोम मकोडा काफी बहतरीन गेंदबाजी आजए इसकसाथ ओबर मेडन एक छकाचा ये मैच को जीतने के लिए काफी अच्छी गेंदबाजी करिये कुल दीप फिरोम मकोडा ने और अब बैटिंग के लिए आज़के तन्नी भाटी फिरोम साकिव और एक छकाचा ये मैच जीतने के सब्सक्राइब और यह नो बॉल और बैटमन ने नो बॉल को मना कर दिया है और अगली बॉल मुकाबले की बॉलिंग करेंगे उठा दिया है बोल जाती हुई बॉंडरी के भार इसी के साथ पहली बोल दूसरी बोल पर ही मुकावले को जीच चुके हैं और इसी के साथ मुकावला खतम बिन हो चुका है मुकाबला दो मुकाबले जियुत तुष्के हैं तन्नी भाटी फ्रोम साकीपुर और कुलती प्मकोडा